Hello friends, welcome back to my channel career plan. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बात करने वाले national scholarship portal के बारे में। हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर हम लोग किस तरीके से scholarship ले। मैं आप लोग को लाइव प्रूफ दिखाऊंगा, मैं आप लोग को scholarship लेके लाइव प्रूफ दिखाऊंगा स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से हम लोग फॉर्म फिल करके हम लोग लाइव प्रूफ हम लोग को कितना अमाउंट आता है। तो मैं आप लोग को पूरा लाइव प्रूफ में दिखाऊंगा इस वीडियो के अंदर में। तो शुरू से आखिर तक बने रहो। तो फिर national scholarship होता है क्या? तो फिर national scholarship जो होता है वो एक गवर्नमेंट की तरफ से, लाइक सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, स्टेट गवर्नमेंट, यूजीसी है, वो scholarship प्रोवाइड कराती है स्टूडेंट लोगों को। तो national scholarship जो होता है उसके थ्रू आप लोग जो है scholarship ले सकते हैं। अगर आप कोई भी कॉलेजेस में, किसी भी इंस्टीट्यूट में कोई भी आप कोर्सेज कर रहे हो या फिर आप स्कूलिंग कर रहे हो तो वहाँ पर आप scholarship ले सकते हो, ठीक है। ये गवर्नमेंट का स्कीम है। पहले मैं आप लोग बता दूं कि scholarship जो होता है वो तीन तरीके से होता है, ठीक है। एक होता है सेंट्रल स्कीम के थ्रू scholarship मिलता है, एक यूजीसी स्कीम के थ्रू scholarship मिलता है, और तीसरा जो स्टेट स्कीम है उसके थ्रू आप लोग को scholarship मिलता है। तो फ्रेंड, अब हम बात करते हैं कि जो national scholarship portal पे जो तीन स्कीम है, इस स्कीम को हम लोग फायदा किस तरह से उठा सकते हैं। तो फ्रेंड, मैं आप लोग को scholarship का नाम बता दूं। देखो, प्री मैट्रिक scholarship जो स्कीम जो होता है वो क्लास 1 से लेकर क्लास 10 तक के बच्चे के लिए होता है, ठीक है। जो पोस्ट मैट्रिक scholarship स्कीम होता है वो क्लास 11 और क्लास 12 के बच्चे के लिए होता है, ठीक है। और जो मेरिट कम मीन्स scholarship होता है, जो भी आप लोग अंडर ग्रेजुएशन कोर्सेज कर रहे हो, लाइक आप बीटेक कर रहे हो, आप बैचलर कोई भी डिग्री का कोर्सेज कर रहे हो, उसके लिए आप मेरिट कम स्कीम जो scholarship फॉर्म के लिए आप फॉर्म फिल कर सकते हो। अब इन सब तीनों में मैं कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैं आप लोगों को बता दूं। तो यहाँ पे तीन क्राइटेरिया हर एक scholarship के अंदर में है। लाइक अगर आप प्री मैट्रिक scholarship लेते हो, अगर आप पोस्ट मैट्रिक scholarship लेते हो और अगर आप मेरिट कम scholarship लेते हो, तीनों के तीनों में तीन तीन क्राइटेरिया जो तीनों में है। तो पहला ये है कि अगर आप प्री मैट्रिक scholarship के लिए फॉर्म फिल करते हो तो पहला क्राइटेरिया ये है कि आपके जो क्लास 10th, class 1 से लेकर क्लास 10th में प्रीवियस में 50% मार्क्स आपके पास होने चाहिए, 50% मिनिमम मार्क्स आपको होने चाहिए प्रीवियस मार्कशीट के अंदर में, ठीक है। दूसरा, आपकी इनकम जो है वो 1 लाख से कम होनी चाहिए। तीसरा, आप इन सब कम्युनिटी में से बिलोंग करते होने चाहिए, ठीक है। दूसरा ये है पोस्ट मैट्रिक scholarship स्कीम। तो फिर इसके अंदर में क्या होता है कि आप लोग क्लास 11th और क्लास 12th में आप लोग के मिनिमम 50% मार्क्स होने चाहिए। लाइक अगर आप क्लास 11th के लिए फॉर्म फिल कर रहे हो तो आपको प्रीवियस यानी क्लास 10th में आप लोगों को 50% से एबव होने चाहिए, ठीक है। क्लास 12th के लिए फॉर्म फिल करो तो लाइक आपको 11th में 50% से मार्क्स एबव होने चाहिए। दूसरा ये है कि आपको मिनिमम जो है 2 लाख फैमिली इनकम होनी चाहिए, यानी कि per annum 2 lakh family income minimum को शो करना पड़ेगा। और तीसरा जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो सब तीनों के तीनों में चीजों में कॉमन है कि आप किसी भी कम्युनिटी से बिलोंग करते होने चाहिए, ठीक है। और फ्रेंड, यहाँ पे जो तीसरा स्कीम है जो मेरिट कम इन scholarship है, जो आप लोग अंडर ग्रेजुएशन वाले स्टूडेंट जो उसको फॉर्म फिल करते हो किसी भी कोर्सेज के अंदर में, किसी भी जो प्रोफेशनल कोर्सेज है, लाइक जो अंडर ग्रेजुएशन कोर्सेज है, उस अंडर ग्रेजुएशन कोर्सेज में आप एडमिशन ली होनी चाहिए। और प्रीवियस यानी कि जो 12th के आप लोग के मार्क्स होती है उसमें मिनिमम 50% होने चाहिए मार्क्स। और दूसरा जो आपकी फैमिली इनकम जो है वो 2,50,000 से कम होनी चाहिए। और तीसरा जो है जो तीसरा कॉमन सब में है। तो फ्रेंड, मैं आप लोग को अपने एक्सपीरियंस बताता हूँ कि प्री मैट्रिक scholarship स्कीम में अगर आप फॉर्म इनरोल करते हो, कोई स्टूडेंट का फॉर्म फिल करते हो तो आपको अराउंड 6,000 तक आसपास आपको मिलता है। और अगर आप पोस्ट मैट्रिक scholarship के लिए फॉर्म फिल करते हो तो वहां पे आप लोग को 8,000 के आसपास आपको मिल जाता है। उसके बाद बात करते हैं अगर आप मेरिट कम मीन scholarship के लिए फॉर्म फिल करते हो तो लाइक अगर आप यहाँ पे इसके लिए फॉर्म फिल करते हो तो फिर आपको मिलेगा अराउंड 25,000 to 30,000, यानी कि अगर आप हॉस्टल फीस वगैरह भी दिखा रहे हो ना कॉलेज की फीस के साथ साथ, तो वहाँ पे आप लोग को 30,000 या फिर 35,000 हाईएस्ट आपको मिलती है। गवर्नमेंट कहती है कि मेरिट कम इन scholarship के अंदर में गवर्नमेंट 50,000 स्टूडेंट लोग को देती है, बट ऐसा नहीं है। अराउंड आप लोग को 25,000 to 30,000 rupees आपको मिलेगा। तो फ्रेंड अब बात आती है कि scholarship फॉर्म फिल करने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट पड़ती है। तो फ्रेंड scholarship फॉर्म फिल करने के लिए सबसे पहले तो यहाँ पर दो कैटेगरी में, ठीक है, आप या तो फ्रेश स्टूडेंट फॉर्म फिल कर सकते हैं या फिर जो स्टूडेंट फॉर्म ऑलरेडी फिल कर चुके हैं तो वो स्टूडेंट फॉर्म को रिन्यू करते हैं। यानी कि अगर आपने प्रीवियस ईयर फॉर्म फिल किया है और आपको पैसा आया है तो फिर आप फॉर्म को रिन्यू कर सकते हो। तो फ्रेंड कुछ कुछ जो डॉक्यूमेंट के रिक्वायरमेंट है, लाइक स्टूडेंट की जो एजुकेशन डॉक्यूमेंट हो गए, जो स्टूडेंट लोग पर है उसके एजुकेशन डॉक्यूमेंट हो गई, आप लोग स्टूडेंट की बैंक अकाउंट हो गई, ठीक है, उसके बाद आपका आधार कार्ड हो गया, then आपका जो इंस्टीट्यूट का जो कॉलेजेस जो हो गया उसका आपको बोनाफाइड बना के देगी, वो बोनाफाइड हो गया। उसके बाद फिर आपको डोमिसाइल हो गया, then आप लोग का बैंक अकाउंट, ईमेल आईडी, सब चीज डॉक्यूमेंट मांगती है। तो फिर मैं आप लोग को scholarship की फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा। तो फिर अब हम आ चुके हैं national scholarship के पोर्टल पे और हम यहाँ पे जाके फॉर्म फिल कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि हम लोग किस तरीके से फॉर्म फिल करना है, ठीक है। तो या फिर यहाँ पे आ रहा है न्यू एप्लीकेशन, तो हम लोग यहाँ पे एप्लीकेशन कॉर्नर पे यहाँ पे न्यू एप्लीकेशन यहाँ पे आ रहा है, तो हम लोग न्यू एप्लीकेशन यहाँ पे क्लिक करेंगे। न्यू एप्लीकेशन क्लिक करने के आप देख सकते हो यहाँ पे क्लिक किया तो scholarship scheme hosted by NSP, यहाँ पे हम लोग क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम लोग यहाँ पे तीनों पे एग्री करेंगे, एग्री करने के बाद कंटिन्यू करेंगे। उसके फिर यहाँ पे देखो यहाँ पे न्यू एप्लीकेशन फॉर्म आ चुका है, जो कि fresh registration form for academic 2022 to 2023 यहाँ पे आ रहा है। अब यहाँ पे हम लोग फॉर्म फिल करेंगे। आप लोग जो भी स्टेट से बिलोंग करते हैं आप लोग वहाँ पे अपना स्टेट चूज कर सकते हो। यहाँ पे मैं scholarship स्कीम चूज करूंगा, ठीक है। यहाँ पे मैं अपना जेंडर चूज करूंगा, यहाँ पे नाम हो गया, scholarship स्कीम हो गया, male, date of birth, mobile number, email ID, account number हो गया। उसके बाद से यहाँ पे आधार नंबर लिख के तो यहाँ पे आप लोग को स्टूडेंट एप्लीकेशन आईडी मिल जाएगी। एप्लीकेशन आईडी आप लोग कॉपी करके एप्लीकेशन आईडी पर रख लेना। तो फिर आपका यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन आईडी मिल जाएगा। रजिस्ट्रेशन आईडी मिलने के बाद जो पासवर्ड डाला है वो पासवर्ड आपका बर्थ डेट होगा, वो आपके फोन पे ओटीपी चला जाएगा। ये आपको एनएसपी की तरफ से आपके फोन पे ओटीपी चला जाएगा, वहाँ पे आपको पासवर्ड लिखा होगा। उसके बाद हम यहाँ पे लॉगिन कर लेते हैं। तो फिर जैसे आप लोग एप्लीकेशन आईडी डालते हो, अपना पासवर्ड डालते हो, उसका जैसे आप लोग कैप्चर डालने के फिर आपको ओटीपी जाता है। तो फिर यहाँ पर आप लोग कुछ भी अपना पासवर्ड डाल सकते हो। पासवर्ड डालेंगे उस पे सबमिट कर लेंगे। तो फिर सबमिट करने के यहाँ पर देख सकते हो कि हमने अपना रजिस्ट्रेशन फुलफिल कर लिया। यहाँ पे मेरा नाम आ रहा है और यहाँ पे मेरा एप्लीकेशन आईडी आ रहा है। अब जाके फिर हम लोग यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे। तो फिर अब जाके हम लोग पूरा का पूरा एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर लेंगे। तो फिर ये हमारा एप्लीकेशन फॉर्म खुल चुका है और अब हम यहाँ पे जाके एप्लीकेशन फॉर्म पूरा फिल करेंगे। तो फिर यहाँ पे आप लोग सबसे पहले इंस्टीट्यूट सेलेक्ट कर लेंगे, क्योंकि इंस्टीट्यूट सेलेक्ट करने में गलती मत करना। यहाँ पे लोग चूज कर सकते हो कि आप लोग का जो भी कॉलेज है जहाँ पे जो स्टेट के अंदर है, ठीक है। तो यहाँ पे ये कॉलेजेस जो है वो उत्तर प्रदेश के अंदर, तो मैं यहाँ पे लोकेशन चूज कर लूंगा। उसके बाद कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, तो फिर यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट आपको पता होना चाहिए कौन सा आपको जो कॉलेज है वो कौन डिस्ट्रिक्ट में है। यहाँ पे उत्तर प्रदेश के अंदर ये गौतम बुद्ध नगर के अंदर ये कॉलेजेस है, ठीक है। उसके फिर यहाँ पे आप लोग को इंस्टीट्यूट का, यहाँ पे फिर आप लोग को यूनिवर्सिटीज का, कॉलेजेस का पे नाम आएगा। यहाँ पे लोग सर्च भी कर सकते हो, तो मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ।
तो फिर यहाँ पे ये आ रहा है कलकत्ता यूनिवर्सिटी, मैं यहाँ पे इंस्टीट्यूट सेलेक्ट कर लिया, मैं यहाँ पे यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो फिर ये हमने सेलेक्ट कर लिया यूनिवर्सिटी। अब यहाँ पे अपना डालना पड़ेगा रोल नंबर, ठीक है, रोल नंबर डालना पड़ेगा, admission year, roll number, sections वगैरह यहाँ पे डालने पड़ेंगे। हम लोग कौन सा ईयर में, हम लोग कौन सा कोर्स कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम लोग कोर्स चूज कर लें। तो फिर यहाँ पे आप लोग जो मोड ऑफ स्टडी यहाँ पे डाल सकते हो, आप लोग रेगुलर पढ़ रहे हो या फिर आप लोग डिस्टेंस से पढ़ रहे हो तो आप लोग रेगुलर डालो, तभी आप लोग को scholarship मिलने की हायर चांसेस है। उसके बाद प्रेजेंट क्लास, आपकी क्लास कब से स्टार्ट हुई थी, प्रीवियस बोर्ड कौन सा था आपका, कौन सा बोर्ड से आप लोग पास आउट हुए। तो फ्रेंड यहाँ पे डाल सकते हैं BSEB यानी कि बिहार बोर्ड से, ठीक है, तो वो हमने डाल दिया। फिर प्रीवियस पासिंग ईयर कौन सा था, और फिर प्रीवियस क्लासेस की परसेंटेज कितनी थी, प्रीवियस क्लासेस की परसेंटेज 85 तो 85 डाल देते हैं यहाँ पे। और फिर यहाँ पे यूनिवर्सिटी जो रैंक होल्डर, जो लोग यूनिवर्सिटी में रैंक लाए वो यहाँ पर रैंक डाल सकते हो। तो फिर ईयर ऑफ पासिंग, तो फिर आप लोग फॉर्म फिल कर सकते हो आराम से, कौन से बोर्ड से पास किया था तो वो आप बोर्ड डाल सकते हैं, ठीक है, लाइक कौन से बोर्ड से स्टूडेंट लोगों ने पढ़ा था तो वो बोर्ड यहाँ पे डाल सकते हो। आपकी क्लास 10th के रोल नंबर, क्लास 12th के रोल नंबर, ठीक है, और यहाँ पे भी सेम रोल नंबर होने वाला है। उसके बाद से फिर यहाँ पे आप लोग का बोर्ड कौन सा था वो बोर्ड आप चूज कर सकते हो, ईयर ऑफ पासिंग ये देख सकते हो। फिर यहाँ पे आप लोग को ये वाला अगर आपने कॉम्पिटेटिव एग्जाम दिया है तो आप फॉर्म फिल कर सकते हो, अदरवाइज यहाँ पे कोई जरूरत नहीं है फॉर्म फिल करने का, ठीक है। उसके अगर यहाँ पे फिर अगर आप ऑर्फन हो तो यहाँ पे ऑर्फन चूज कर सकते हो, यहाँ पे गार्जियन का नेम डाल सकते हो किसी का भी। अगर आप डिसेबल हो तो डिसेबल चूज करो, अदरवाइज नो यहाँ पे रहने दो, ठीक है। टाइप ऑफ डिसेबल अगर आप हो तो बोल देना, यहाँ पे डाल देना, नहीं तो फिर यहाँ पे छोड़ दो वैसे ही। पेरेंट प्रोफेशन डाल सकते हो, पेरेंट प्रोफेशन में आपका जो भी पेरेंट्स है वो यहाँ पे प्रोफेशन में, तो फिर जो भी आपका पेरेंट प्रोफेशन है तो वो यहाँ पे पेरेंट प्रोफेशन डाल सकते हो। फिर यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर होगी, अगर आपके पेरेंट्स इंडियन नहीं तो फिर यहाँ पे डाल सकते हो कि not applicable, या फिर father mother due to Covid यहाँ पर डाल सकते हो। उसके यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू करोगे तो फिर सबमिट करने के बाद आपको इस तरीके का इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा। तो फिर यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे एक बोनाफाइड आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। ये बोनाफाइड डाउनलोड करने के बाद आप लोग को यहाँ पे सिंपल आपको प्रिंट आउट निकलवा लेना है। प्रिंट आउट निकलवाने के बाद यहाँ पे आप लोग को फोटो अपना खुद का चिपका के यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर लिखना है। रोल नंबर लिखने के बाद आपको इस यूनिवर्सिटी, जिस भी इंस्टीट्यूट में, जिस भी कॉलेज में आपने पढ़ा है, यहाँ पे आप लोग फॉर्म फिल करने के जो भी आप इन्फॉर्मेशन आप लोग दिए उस वेबसाइट के बारे में, उस यूनिवर्सिटी उस कॉलेज के पास जाके यहाँ पे आपको सिग्नेचर करवाना पड़ेगा और यहाँ पे आप लोग को स्टाम्प लगवाने के बाद फिर आपको PDF बना के आप लोग को यहाँ पे अपलोड करने पड़ेगा। और फिर कोई भी फाइल अगर आप अपलोड करते हो वो 200 KB के अंदर आना चाहिए फाइल, 200 KB से ज्यादा ऊपर का फाइल नहीं होगा। अगर वो 200 ऊपर KB के फाइल ऊपर तो हम लोग उस फाइल को कंप्रेस करेंगे। तो फिर मैं आप लोग को बताऊंगा इन सब डॉक्यूमेंट को अपलोड करके। तो फ्रेंड जैसा कि मैं आप लोग को बताया था कि हम लोग सारे के सारे डॉक्यूमेंट को कंप्रेस करके अंडर the 200 KB के अंदर हम लोग सब सारे के सारे डॉक्यूमेंट को कंप्रेस करके रख लेंगे। उसके बाद हम लोग फिर से अकाउंट को लॉगिन करेंगे। तो हम लोग यहाँ पे फिर से अपना अकाउंट लॉगिन कर चुके हैं। अकाउंट लॉगिन करने के बाद यहाँ पे हम लोग जो नेक्स्ट स्टेप था एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम लोग सारी सारी इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी हम लोग फिल कर चुके थे, तो हम लोग यहाँ पे कुछ भी नहीं करेंगे, हम लोग सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, ठीक है।
सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना एड्रेस डालना पड़ेगा। एड्रेस डालने के बाद यहाँ पे देख लो, यहाँ पे सब डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट है, यहाँ पे हम लोगों को सब डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। तो मैं आप लोगों को वन बाय वन सारा सब डॉक्यूमेंट आप लोगों को अपलोड करके दिखा रहा हूँ। डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी कि आपका रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट यहाँ पे आप लोगों से मांगा जा रहा है और यहाँ पे उन्होंने कहा है कि यहाँ पे 200 KB के अंदर ही फाइल होनी चाहिए। ये रहा रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, इसको हम ओपन करके चेक भी कर लेते हैं, ठीक है। ये हमारा हो गया रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग इसका जो नंबर है वो कॉपी कर लो, ठीक है। Then इसको हम लोग चूज कर लेते हैं और यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर की जगह पे आप पेस्ट कर दो। अपलोड now पे क्लिक करो। 26 नवंबर, तो हम लोग यहाँ पे डेट चूज कर लेते हैं कि डेट जो इश्यू हुआ है वो 26 नवंबर को हुआ है, ठीक है। Then हम लोग यहाँ पे अपलोड now पे क्लिक करते हैं। तो हम लोग डोमिसाइल सर्टिफिकेट अपलोड कर चुके हैं। Then हम लोग यहाँ पे स्टूडेंट फोटोग्राफ अपलोड करेंगे, तो अपलोड पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे फाइल चूज करते हैं और ये रहा मेरा फोटो, तो मैं यहाँ से फोटो अपलोड करता हूँ। यहाँ पे आप लोग को बस डेट चूज कर लो, वो अपने आप हो जाएगा, ठीक है। तो मैं कोई भी रैंडम डेट चूज कर लेता हूँ। तो हम लोग फाइल को अपलोड करने के बाद 5 से 10 सेकंड यहाँ पे वेट करेंगे। वेट करने के बाद हम लोग यहाँ से इसको कट करेंगे। Then हम लोग जो दूसरा डॉक्यूमेंट हम लोग को वो अपलोड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे self declaration minority community certificate जो है, जो कि आप लोग को प्रिंट आउट करवाना है। अगर आपको पता नहीं तो मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे वो PDF का लिंक डाल दूंगा, तो वहाँ से आप लोग डाउनलोड करके उसको प्रिंट आउट करवा के वहाँ पर लिख के आप लोग साइन करके आप वहाँ पे अपलोड कर देना, ठीक है। Then हम लोग यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड कर देते हैं, तो वो हो गया अपलोड, ठीक है। ये हम यहाँ पे अपलोड कर दिए। 5 से 10 सेकंड हम लोग यहाँ पे वेट कर लेंगे, then यहाँ से कट कर देंगे। ये हमने कट कर दिया। उसके बाद फिर हम लोग फी रिसिप्ट यहाँ से अपलोड कर देंगे। तो अगर यहाँ पे तुम अपलोड का ऑप्शन पे कोई फाइल अगर मान लो तुमने कोई रैंडम ऐसे क्लिक किया ना, तो यहाँ पे चीज़ आ जाएगा कि PDF या फिर JPG files में आप लोग को देना है। तो फ्रेंड जल्दी जल्दी मैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड कर देता हूँ, नहीं तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लेंदी हो जाएगी। तो मैं जल्दी से जल्दी डॉक्यूमेंट सब सारे अपलोड कर देता हूँ। तो हम लोग सेव एज ड्राफ्ट में क्लिक कर सकते हैं। तो सेव एज ड्राफ्ट में क्लिक करने के बाद क्या होगा कि हमारा जो फाइल्स है यहाँ पे आ रही है, ठीक है। सेव एज ड्राफ्ट में क्लिक करोगे उसके हम लोग फाइल यहाँ पे शो हो रहा है कि हाँ हम लोगों ने इतनी इतनी फाइल अपलोड कर दी है। तो फ्रेंड यहाँ पे हम लोग चेक जरूर कर लें कि हमने जो फाइल अपलोड किया है कि हम लोग वो फाइल सही अपलोड किया है कि नहीं, ठीक है। तो जैसे आप लोग फाइल पे क्लिक करते हो यहाँ पे आपको ओके करना है, then यहाँ पे आपका फाइल ओपन हो जाएगा। Then हम लोग चेक कर लेते हैं कि हमारा बैंक प्रूफ यानी कि बैंक का पासबुक अपलोड हुआ है कि नहीं। तो इसी तरीके से सारा के सारे डॉक्यूमेंट को आप लोग चेक कर लो, एक बार रीवेरीफाई कर लो कि हाँ हमने जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किया है वो डॉक्यूमेंट सही है कि नहीं, ठीक है। उसके बाद से हम लोग यहाँ पे फाइनल सबमिट पे क्लिक कर देंगे। फाइनल सबमिट पे क्लिक करने के इस तरीके का इंटरफेस आ रहा होगा। ये फॉर्म आपका सबमिट हो चुका है, ठीक है। और इसको यहाँ से आप लोग को प्रिंट ले लेना है, ठीक है, प्रिंट ले लेना है। अब यहाँ पे एक और ये वेबसाइट की एक और प्रॉब्लम है कि ये प्रिंट नहीं होती है, जो कि आप लोग को यूनिवर्सिटी में जाके वेरीफाई कराना पड़ेगा। तो आप लोगों को कुछ नहीं करना, आप लोग को यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन पे क्लिक करके अगर प्रिंट नहीं होता है तो आप लोग क्या करना है, आप लोग को दूसरा ब्राउजर खोलना है। जैसे लाइक कि हम लोग यहाँ पे क्रोम ब्राउजर में काम कर रहे थे तो हम लोग यहाँ पे ब्रेव खोल लेते हैं, या फिर जो भी आप लोग अदर ब्राउजर है वो हम लोग यहाँ पे खोल लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फिर मैं यहाँ पे ब्रेव ब्राउजर खोलूंगा। ब्रेव ब्राउजर खोलने के बाद हम लोग यहाँ ब्रेव ब्राउजर पे NSP लिखेंगे सिंपल सा, यानी कि national scholarship portal, उस पर जाएंगे उसकी वेबसाइट पे, और वहाँ पे जाके हम लोग अपना एप्लीकेशन जो है वहाँ पे हम लोग अपना एप्लीकेशन वहाँ पे डालेंगे। ये हमारा एप्लीकेशन आईडी हो गया और ये एप्लीकेशन आईडी यहाँ पे हम लोग का जो एप्लीकेशन आईडी हमारा ऑलरेडी फ़ोन नंबर पे आ चुका होगा और आप लोग कॉपी करके रख लेना। तो ये हमारा एप्लीकेशन आईडी हो गया और then हम लोग यहाँ पे अपना पासवर्ड डालेंगे। तो यहाँ पे हम लोग पासवर्ड डाल दिया। उसके बाद से फ्रेंड यहाँ पे जो इसका जो कैप्चर है वो यहाँ पे हम लोग को डालना है, तो हम लोग यहाँ पे इसका कैप्चर डाल देते हैं। तो हम लोग कैप्चर डालने के बाद यहाँ पे लॉगिन पे ऐसे ही क्लिक करेंगे, ये अकाउंट लॉगिन हो गया है। और यहाँ पे जो आपके एप्लीकेशन स्टेटस है वहाँ पे एप्लीकेशन जो आपकी सबमिट हो चुकी है, ठीक है, आपका एप्लीकेशन आईडी आपको मिल चुका है ऑलरेडी। उसके बाद से यहाँ पे लोग देख सकते हो कि आपकी इंस्टीट्यूट यहाँ पे वेरीफाई करती है। आप लोग फॉर्म फिल करने के बाद जो आपकी जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह ले आके आप लोग को डॉक्यूमेंट वगैरह ले आके आप लोग को यूनिवर्सिटीज अपने कॉलेज पे सबमिट करनी पड़ती है। Then वहाँ पे क्या होता है कि वो आप लोग की इंस्टीट्यूट आप लोग की यूनिवर्सिटीज वो आपको वेरीफाई करती है। Then आप वेरीफाई होने के बाद then आप लोग का जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर होता है वो आपके एप्लीकेशन को वेरीफाई करता है। आप लोग का आधार वेरिफिकेशन होता है। Then आप लोग का application form duplicate by system वहां से वेरीफाई होता है। उसके बाद आपका scholarship मेरिट लिस्ट में आप लोग को आने के बाद आप लोग को scholarship में NSP और PFMS के थ्रू आपके अकाउंट में पैसा क्रेडिट होता है। तो यहाँ पर सिंपल सा मैं आपका एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जहाँ पे आप लोग चेक your status और यहाँ पे प्रिंट your application आ रहा है, ठीक है। प्रिंट your application यहाँ पे आप लोग को आ रहा है। यहाँ पे आपको फोर्थ ऑप्शन पे यहाँ पे प्रिंट your application आएगा। यहाँ पे आप लोग जाके क्लिक करें, यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन आ रहा होगा और यहाँ पे इस वेबसाइट से आप लोग यहाँ पे प्रिंट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग प्रिंट कर सकते हो। लाइक मैं यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे हमारा प्रिंट का ऑप्शन जो है वो आ चुका है, ठीक है। तो आप लोग सिंपल से आप लोग को जो भी PDF में डाल आप लोग PDF में डाउनलोड कर सकते हो उस फाइल को और यहाँ पे आप लोग को उस फाइल को प्रिंट आउट यहाँ से कर लेना है, ठीक है। तो फिर यहाँ पे लोग मार्जिन यहाँ पे नन कर देना। मार्जिन नन करने के बाद यहाँ पे आप लोग को एक ही पेज के अंदर में आपकी scholarship जो एप्लीकेशन है वहाँ पे आ रही होगी। Then आप लोग यहाँ पे अपने फाइल के अंदर में जो भी आपने फाइल बनाया उस फाइल के अंदर में यहाँ पे आप लोग फॉर्म सेव कर सकते हो, ठीक है। तो ये हमारा फॉर्म सेव हो गया। फॉर्म प्रिंट आउट करवाने के बाद आप लोग जो जो डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे आप लोग फॉर्म फिल किया है, जो जो डॉक्यूमेंट आप लोग को फॉर्म फिल करने में लगा है वो डॉक्यूमेंट आप लोग जा यूनिवर्सिटी में आप लोग सबमिट कर दोगे, ठीक है, ताकि यूनिवर्सिटी आप लोग को वहां से वेरीफाई कर दे। तो फिर scholarship फॉर्म फिल करने के बाद आप लोग को एक मैसेज आएगा कि आपका जो इंस्टीट्यूट लेवल पे वेरीफाई हो गया। अगर आप लोग कोई भी डॉक्यूमेंट फिल करने में अगर आप लोग गलती करते हो या फिर अगर आपका डॉक्यूमेंट सही नहीं है, मान लो कि कॉलेजेस की परसेंटेज कुछ और है और आपकी परसेंटेज कुछ और आपने फॉर्म फिल किया, या फिर कुछ भी अगर कुछ भी आप लोग इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन डालते हो तो वो पहले रिजेक्ट होगा इंस्टीट्यूट लेवल। तो वहां पे आप लोग को इस तरह का मैसेज आ रहा होगा इंस्टीट्यूट लेवल से रिजेक्ट आने के बाद। तो फिर आप लोग को then फिर से यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि फिर से जाके एप्लीकेशन को जाके फॉर्म को सबमिट करूँ। तो फिर वहाँ पे हम लोग हमारा जो यहाँ पे एप्लीकेशन यहाँ पे सबमिट हो चुका है। तो यहाँ पे अगर एडिट का ऑप्शन नहीं आ रहा होगा, बट यूनिवर्सिटी जो आपकी कॉलेजेस होगी, अगर आप लोग एप्लीकेशन में कहीं पे इंकरेक्ट कर देते हो तो वहाँ पे आप लोग को जो एप्लीकेशन एडिट करने के ऑप्शन आ रही होगी, तो वो यूनिवर्सिटीज वो कॉलेजेस से अगर रिजेक्ट हुआ था फॉर्म तो आप लोग के पास वो ऑप्शन आता है। Then आप लोग फिर से वहाँ पे जाके एडिट का ऑप्शन पे क्लिक करके then आप लोग एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके फिर से आप लोग का जो आप लोग को प्रिंट करके यहाँ से आप लोग को प्रिंट करके एप्लीकेशन फॉर्म जो आप लोग को नया आएगा वहां से आप लोग जाके यूनिवर्सिटी में अपलोड कर सकते हो, ठीक है। तो फिर इस तरीके से हम लोग scholarship फॉर्म फिल कर सकते हैं। अभी हमारा इन्फॉर्मेशन सही है बिल्कुल, तो हम लोगों को डरने की कोई जरूरत नहीं है, हम लोग को कुछ भी नहीं करना। हम लोग को यहाँ पे इसको प्रिंट आउट करवा के यहाँ पे आप लोग को सिग्नेचर करने के बाद जो जो डॉक्यूमेंट्स हम लोग को एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने में लगा है वो डॉक्यूमेंट्स को ले जाके साथ वो डॉक्यूमेंट के साथ अटैच करने के बाद यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस में सबमिट कर देना है। तो फ्रेंड इतना ही काम है scholarship फॉर्म फिल करने के बाद। यहाँ पे आप लोग देख रहे हो scholarship इस तरीके से फॉर्म फिल करने के बाद आपको इस तरीके से मैसेज आता है कि आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो इंस्टीट्यूट लेवल पे अप्रूव हो गया, then आप लोग का डिस्ट्रिक्ट लेवल पे अप्रूव हुआ था, then आप लोगों को आपके पेमेंट का ऑप्शन आ रहा है। तो फ्रेंड आप लोग इस तरीके से एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो। अगर मैं एप्लीकेशन फॉर्म की डेट की बात करूँ तो यहाँ पे आप लोग को सारी scholarship की फॉर्म की एप्लीकेशन डेट यहाँ पे आप लोग को आ रही है, तो आप लोग अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे चूज कर सकते हो। इस तरीके से एप्लीकेशन फॉर्म है, आप लोग अपना एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे से आके फिल कर सकते हो। फ्रेंड मैंने आप लोग को बता दिया कि आप लोग का जो पूरा का पूरा प्रोसीजर है वो इस तरीके से आप लोग फॉलो करके आप लोग यहाँ पे scholarship से पैसे ले सकते हो। तो फ्रेंड उम्मीद है ये वीडियो आप लोग को पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करना, भाई की चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करो ताकि मैं आप लोग को इसी तरीके से कैरियर ऑप्शन से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो ला के देता रहूँ। तो thank you guys, all the best, have a nice day.